हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आज मैं आप लोगों के लिए पांच ऐसा एप्लीकेशन लेके आया हूँ जो केवल डेढ़ MB के नीचे है, लेकिन बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही ज़बरदस्त है, डेली लाइफ में बहुत ही काम आने वाला है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा। अगर स्किप कर दिया तो पता नहीं चलेगा उस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करना है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे सेट कर दीजिए, ताकि मेरा जो नेक्स्ट वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। मैं इस तरह का टिप्स एंड ट्रिक्स इस चैनल के ऊपर लेके आता हूँ और बहुत सारा काम का ऐप लेके आता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट एप्लीकेशन है उसका नाम है Floating Tools. ये जो एप्लीकेशन है ये खाली 1.3 MB का है और इसका जो काम है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद जो भी परमिशन मांगा जाएगा आप सबको ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद आप यहाँ से कोई भी एक ऐप ओपन कर सकते हैं, जैसे मैं कैलकुलेटर ओपन कर सकता हूँ, उसके साथ मैं और भी आपका जो फ़ोन है देख सकता हूँ, और भी ऐप ओपन कर सकता हूँ, यूट्यूब कर सकता हूँ, इंटरनेट ओपन कर सकता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर स्टॉप वॉच इसके ऊपर क्लिक किया, आप देख पा रहे हो स्टॉप वॉच चालू हो गया। तो मैं कोई भी एप्लीकेशन ऑन कर सकता हूँ और साथ में कैलकुलेटर इसको यूज़ कर सकता हूँ, और भी बहुत सारा ऐप दिया गया है, इन सबको मैं यूज़ कर सकता हूँ, दूसरा काम करते हुए इसको यूज़ कर सकता हूँ। तो ऊपर से नोटिफिकेशन बार में भी आ जाता है, तो नोटिफिकेशन बार से भी आप ये जो फ्लोटिंग टूल है इसको एक्सेस कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है उसका नाम है क्रिएट शॉर्टकट। ये जो एप्लीकेशन है केवल 169 KB का है, तो बहुत ही मज़ेदार एप्लीकेशन है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप यहाँ से कोई भी एप्लीकेशन लेके शॉर्टकट बना सकते हैं, क्योंकि हम लोगों को, हम लोगों के पास बहुत सारा एप्लीकेशन होता है और जो भी काम का एप्लीकेशन होता है हमको स्क्रॉल करना पड़ता है या फिर मेनू में जाकर ढूंढना पड़ता है। तो आप यहाँ से शॉर्टकट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से एप्लीकेशन को ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद राइट साइड कोने में जो थ्री डॉट है इसके ऊपर क्लिक करके शो टॉप बार इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। आप देख पा रहे हो मैं अभी ये जो क्रिएट शॉर्टकट है इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। जो तीन ऐप मैंने ऐड किया था वो ऐप यहाँ पर शो हो रहा है। और अगर मैं नोटिफिकेशन बार में दिखाऊँ तो देख पा रहे हो तीन ऐप आ गया है। आप यहाँ से ही इसको कंट्रोल कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है उसका नाम है Video to Wallpaper. ये जो एप्लीकेशन है ये केवल 1.5 MB का है। तो इसको मैं ओपन करता हूँ। ये मस्त एप्लीकेशन है, किसी भी वीडियो को आप वॉलपेपर में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसको ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ नाम दे देना है, उसके बाद चूज़ इसके ऊपर क्लिक करना है। तो मैं चूज़ इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। मैं अपना जो फ़ोन है वहाँ से गैलरी से, फ़ोन के गैलरी से कोई भी एक वीडियो चूज़ कर लेता हूँ। चूज़ करने के बाद आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस पेज में ले जाएगा। यहाँ पर Video to Wallpaper इसके ऊपर क्लिक करना है। जो मैंने वीडियो लिया था वो यहाँ पर शो हो गया। उसके बाद ऊपर देखिए सेट वॉलपेपर, इसके ऊपर क्लिक करके आपको होम इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप देख पा रहे हो ये जो वीडियो है वॉलपेपर के रूप में सेट हो गया। अभी मैं कोई भी काम कर सकता हूँ, मेन्यू ओपन कर सकता हूँ, लेकिन वो जो वॉलपेपर है, जो वो जो वीडियो है ये बैकग्राउंड में चलता रहेगा। तो ये बहुत ही मस्त एप्लीकेशन है। हमारा नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है इसका नाम है MConverter. तो ये केवल 685 के बी का है। बहुत ही मस्त एप्लीकेशन है। आप किसी भी फाइल को कन्वर्ट कर सकते हैं, किसी भी मूवी को एम पी फोर से थ्री जी पी कर सकते हैं, व्हाट्स से पी डी एफ कर सकते हैं और किसी भी फाइल को एम पी थ्री कर सकते हैं, किसी भी वीडियो को एम पी थ्री कर सकते हैं। अपलोड फाइल इसके ऊपर क्लिक करके किसी भी फाइल को चूज़ कर लेना है। जब भी फाइल अपलोड हो जाए तो आपको पूछा जाएगा कौन सा फॉर्मेट आपको करना है, तो आप यहाँ से बहुत सारा फॉर्मेट को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप ओके कर दीजिए तो आपका फाइल कन्वर्ट होकर आपके पास आ जाएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिए। हमारा नेक्स्ट जो एप्लीकेशन है उसका नाम है FlashTorch. ये ओनली टेन के बी का है और अगर हम लोगों को टॉर्च ओपन करना होता है तो नोटिफिकेशन पैनल में जाके हम वहाँ से टॉर्च को ऑन करते हैं। अगर ये ऐप आपके पास होगा तो आप यहीं से क्लिक करके टॉर्च को ऑन कर सकते हैं। आपको नोटिफिकेशन पैनल में जाने का ज़रूरत नहीं है। आप देख पा रहे हो मेरे मोबाइल में ये जो FlashTorch है, एक बार क्लिक करने से ही आपका टॉर्च ओपन हो जाता है, दूसरी बार क्लिक करने से ऑफ हो जाता है। तो आशा करता हूँ कि ये जो ऐप है आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, comment कीजिए, दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you, thank you for watching.